नमस्कार दोस्तों! आज मैं चोटी-चोटी बुटी का दिजाइन ले हूँ जिसे आप जैन स्वेटर में, लेडिज, कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, बच्चों के स्वेटर में डालेंगे यह सब में बहुत ही अच्छा लेगा और इसे बनाना बहुत ही आसान है इसे बनाने के लिए हम तीन के मल्टिपल फंदे लेंगे तीन प्रस तीन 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 और तीन तो इस तरह हम तीन के मल्टिपल में फंदे लेंगे बॉर्डर बढ़ाने के बाद पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे इस लाइन में यदि आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप फंदे बढ़ा सकते हैं बॉर्डर के बाद हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे तो हमने सबी फंदों को सीधा बुन लिया अब हम आजाते हैं रॉंग साइड में और रॉंग साइड में हम सबी फंदों को उल्टा बुन लेंगे तीन फंदों का और चार लाइन का ये रिबेटेड डिजाइन है डिजाइन बहुत ही आसान है और बहुत कुपसुरत और बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं तो अब हम आजाते हैं सामने की तरफ तो अब हमारा डिजाइन शुरू होगा तो ये डिजाइन का पहला लाइन है और सामने से दो फंदा हम सीधा बुलेंगे एक, दो और तीसरे फंदे को स्लिप कर देंगे तो इनी तीन फंदो को हम पूरी लाइन में दो राएंगे दो फंदा सीधा, एक, दो और तीसरा फंदा हमें स्लिप करने के लिए हम ऐसे परल वाइज सलाई डालेंगे फिर दो फंदा सीधा, एक, दो तीसरा फंदा स्लिप करना है दो फंदा सीधा, तीसरा स्लिप करना है दो फंदा सीधा, तीसरा स्लिप करना है तो इनी तीन फंदों को दो राते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे दो फंदा सीधा तीसरा स्लिप करना है दो फंदा सीधा और तीसरा स्लिप करना है तो इस तरह हमने अपना पहला लाइन कम्प्लेट कर लिया अब हम आजाते हैं रॉंग साइल में और ये हमारे रिजाइन का दूसरा लाइन है तो पहला फंदा हमने स्लिप किया था तो इसे हम वापस स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदा उल्टा तो इन ही तीन फंदों को हम दोराएंगे यहां से हमारा रिपीट पैटर्न चलो हो जाएगा एक फंदा स्लिप करना है दो फंदा उल्टा एक फंदा स्लिप करना है दो फंदा उल्टा स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप कर लेना है और बुने हुए फंदों को उल्टा बुनेना है slip किया हुआ फंदा है इसे slip कर लेंगे और दो फंदा जो हमने सीधा बुना था उसे हम उल्टा बुन लेंगे तो हमारा दूसरा लाइन complete होता है अब हम आजाते हैं सामने की तरफ और ये हमारे design का तीसरा लाइन है तो दो फंदा हम उल्टा बुनेंगे जिसे हमने सीधा बुना था उसे हम उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और इस फंदे को हमने slip किया था तो इसे हम सीधा बुनेंगे तो इन ही तीन फंदों को हमें दोराना है उन अपनी और यहां से अब repeat pattern चालो हो जाएगा यह दो फंदे जो हमने सीधा बुने थे उनने हम सीधा बुन लेंगे इस फंदे को हमने slip किया था तो इसे हम सीधा बुन लेंगे उन अपनी और यह दो फंदे हमने सीधा बुने थे तो तीसरी लाइन में इसे हम उल्टा बुन लेंगे उन दूसरी और इस फंदे को हमने स्लिप किया था तो इसे हम सीधा बुन लेंगे तो दो फंदा उल्टा और तीसरा फंदा सीधा उन अपने और दो फंदा उल्टा उन दूसरी और तीसरा फंदा सीधा दो फंदा उल्टा उन दूसरी और तीसरा फंदा सीधा तो इन ही तीन फंदों को दूर आते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे और रॉंग साइड से चौथी लाइन में सभी फंदे उल्टे चौथी लाइन पूरी उल्टा बुन ले जाएगी पाचवी लाइन में थोड़ा सा चेंज कर देंगे अब देखिए हमने दो फंदा सीधा बुना था पहली लाइन में हमने दो फंदा सीधा बुना था और तीसरे फंदे को स्लिप किया था तो पाचवी लाइन में एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और दूसरे फंदे को स्लिप करेंगे अब यहां ध्यान दीजेगा देखिए हमने तीसरे फंदे को स्लिप किया था तो पांचवी लाइन में एक फंदा आगे वाले को हम स्लिप करेंगे देखिए हमने इस फंदे को स्लिप किया था और पांच भी लाइन में हम इसके पहले वाले फंदे को slip करेंगे अब यहां से हमारा repeat pattern चालू हो जाएगा यानि दो फंदा सीधा और तीसरा फंदा slip करेंगे दो फंदा सीधा और तीसरा फंदा slip करेंगे देखिए तीसरा फंदा जो है वो slip किये हुए फंदे के पहले वाला फंदा है तो इसे हम slip करेंगे फिर तीन फंदों का हमारा repeat pattern चालू हो जागा दो फंदा सीधा तीसरा slip करना है दो फंदा सीधा तीसरा slip करना है तो इन ही तीन फंदों को दूर आते हुए हम पूरी line complete करेंगे एक फंदा बचा है इसे हम सीधा बुनेंगे wrong side से बुने हुए फंदे उल्टा बुने जाएंगे और slip किये हुए फंदे को slip करना हुआ देखिए दो फंदा सीधा बुना था तो इसे हम उल्टा बुलेंगे दो फंदा फंदा प्र स्लिप करना है दो फंदा उल्टा और slip किया हुए फंदा जिब करने हुए दो फंदा उल्टा और ऑस लिप यह हम प्रस लपकर है अब ये हमारे डिजाइन का सात्वा लाइन है और सामने से तो देखे इस फंदे को हमने उल्टा बुना था इस फंदे को हमने सीधा बुना था तो इसे हम उल्टा बुन लेंगे और इसे हमने स्लिप किया था तो इसे हम सीधा बुन लेंगे अब यहां से हमारा रिपीट पैटर्न चालो हो जाएगा दो फंदा उल्टा जिसे हमने सीधा बुना था उसे हम उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और इस फंदे को हमने स्लिप किया था तो इसे हम सीधा बुनेंगे तो इन ही तीन फंदो को हमें दो फंदा छोड़के इन ही तीन फंदो को हमें पूरी सलाई में दोराना है उन अपनी और दो सीदे बुने हुए फन्दे उल्टा बुन लिये जाएंगे उन दूसरी और और स्लिप किये हुए फन्दे को सीधा बुनेंगे दो फन्दा उल्टा और slip किया हुआ फंदा सीधा दो फंदा उल्दा और slip किया हुआ फंदा सीधा तो इन ही तीन फंदों को दूराते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर देंगे और wrong side से सब भी फंदे उल्टे अब देखे ये हमारा 9th row है तो देखे दूसरे वाले फंदे को हमने slip किया था तो अब की इसके पहले वाला फंदा slip होगा यानि पहला फंदा हम slip कर लेंगे और दो फंदा सीधा बनेंगे एक, दो फिर देखे ये फंदा हमने slip किया था तो इसके पहले वाला फंदा slip कर लेंगे तो पहला फंदा छोड़ के इन तीन फंदों को हम दूर आते जाएंगे यहां से हमारा repeat pattern चालू हो जाएगा दो फंदा सीधा तीसरा फंदा slip करना है देखिए slip किया हुआ फंदा पिछली लाइन में हमने इस फंदे को slip किया था अबकि उसके एक फंदा पहले वाले को हम slip करेंगे तो इसे हमने slip कर लिया अब slip किया हुआ फंदा उसके आगे वाला फंदा ये दोनों फंदे हम सीधा बुनेंगे और देखिए ये फंदा हमें slip करना है ये slip किया हुए फंदे के पहले वाला फंदा है फिर दो फंदा सीधा, अब हमारा चा लाइन का रिपीटेड पैटर्न शुरू हो जाएगा, तो देखिए फ्रेंज, छोटी-छोटी बूटी का ये खुबसूरत सा डिजाइन आपके सामने है, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है, और पीछे से ऐसा, आशा है आपको पसंदाए होगा, प्लीज, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, थेंक्स पर वाचिंग,